हेलो दोस्तों, मैं अंजलि स्वागत करती हूं आपका Class Time यूट्यूब चैनल में। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rpsc 2nd Grade Teacher Recruitment 2022 के बारे में। दोस्तों, Rpsc ने संस्कृत शिक्षा विभाग के लिए सेकंड ग्रेड टीचर के पदों पर भर्ती का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। ये देखिए, इसके आवेदन 23 मई से स्टार्ट हो जाएंगे। Rpsc द्वारा sanskrit department में यह भर्ती सेकंड ग्रेड टीचर के 417 पदों के लिए की जा रही है। टोटल कितने पदों पर यह भर्ती की जा रही है दोस्तों? 417 पदों पर यह भर्ती की जा रही है। दोस्तों, ये बहुत ही शानदार वैकेंसी है, तो जो भी इच्छुक अभ्यर्थी है ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। Rpsc Sanskrit department 2nd Grade भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन 23 मई से स्टार्ट हो जाएंगे और 21 जून 2022 तक 21 जून 2022 तक इसके आवेदन आप कर सकते हैं। तो डिटेल में हमें आपको बताऊंगी कि कौन-कौन ये फॉर्म भर सकते हैं, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या है, एग्जाम पैटर्न, एज लिमिट आदि के बारे में। तो वीडियो को एंड तक देखिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता देती हूँ कि इसमें किन किन सब्जेक्ट पर कितनी कितनी वैकेंसी निकाली गई है। तो देखिए, यहाँ पर सबसे पहले संस्कृत विषय में टोटल 91 इसमें वैकेंसी निकाली गई है। इसके अलावा हिंदी के लिए 56 पोस्ट पर वैकेंसी निकाली गई है। इंग्लिश में इसमें 21 पोस्ट पर निकाली गई है। सामाजिक विज्ञान में 120 पोस्ट पर ही वैकेंसी निकाली गई है। मैथ्स में आपकी 47 पर निकाली गई है और साइंस में आपकी 82 पोस्ट पर टोटल ये वैकेंसी निकाली गई है। ऐसे करके वैकेंसी कितने पदों पर निकाली गई है? टोटल 417 पदों के लिए वैकेंसी निकाली गई है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि इसमें एज लिमिट क्या रहने वाली है। तो देखिए दोस्तों, Rpsc Sanskrit department 2nd Grade भर्ती 2022 में न्यूनतम आयु 18 वर्ष और अधिकतम आयु 40 वर्ष रखी गई है। आयु की गणना 1 जुलाई 2022 को आधार मानकर की जाएगी और आरक्षित वर्गों को नियमानुसार अधिकतम आयु सीमा में छूट दी जाएगी। इसके बाद हम बात करते हैं इसकी जो एप्लीकेशन फ़ीस है वो क्या रहने वाली है। तो देखिए, यहाँ पर सामान्य अनारक्षित वर्ग एवं राजस्थान के क्रीमी लेयर श्रेणी के पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग हेतु आवेदक आवेदक हेतु तीन सौ पचास रुपये इसमें रखे गए हैं। इसके अलावा राजस्थान के नॉन क्रीमी लेयर श्रेणी के अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग एवं आर्थिक रूप से कमजोर जो ई डब्ल्यू एस में आते हैं उनके लिए टू फिफ्टी रुपीज़ इसमें आवेदन शुल्क रखा गया है। इसके अलावा बात करते हैं निःशक्तजन की अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति वर्ग तथा जिसकी पारिवारिक आय ढाई लाख रुपए से कम है के लिए आवेदन शुल्क कितना रखा गया है? एक सौ पचास रुपये। और जो टीएसपी क्षेत्र के अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति एवं बारह जिले के समस्त तहसीलों के शहरी आदिम जाति के लिए आवेदन शुल्क एक सौ पचास रुपये इसमें रखा गया है। नेक्स्ट बात करते हैं इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहने वाली है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले संस्कृत विषय के लिए हम देख लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो शास्त्री और an equivalent traditional Sanskrit examination with Sanskrit medium and Shiksha Shastri degree और diploma in education recognised by National Council for Teacher Education. दोस्तों, संस्कृत विषय के लिए शास्त्री या समकक्ष पारंपरिक संस्कृत परीक्षा संस्कृत माध्यम के साथ और शिक्षा शास्त्री शिक्षा में डिग्री या फिर डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए किसी भी मान्यता प्राप्त शिक्षा परिषद के द्वारा।
इसके बाद हम बात करते हैं हिंदी, अंग्रेजी और गणित विषय के लिए। तो देखिए यहाँ पर ग्रेजुएशन और equivalent examination with an concern subject as optional subject and degree और diploma in education recognised by National Council for Teacher Education. Hindi, अंग्रेजी और गणित विषय के लिए वैकल्पिक विषयों के रूप में आपके पास संबंधित विषय के साथ स्नातक या फिर समकक्ष परीक्षा और मान्यता प्राप्त शिक्षण परिषद द्वारा आपके पास डिग्री या फिर डिप्लोमा होना चाहिए। इसके बाद हम बात करते हैं इसमें विज्ञान विषय के लिए क्या योग्यता रखी गई है। तो देखिए यहाँ पर ग्रेजुएट और equivalent examination with an at least two of the following subject as optional subject. दोस्तों वैकल्पिक विषय के रूप में कम से कम दो विषयों के साथ आपके पास ये सब्जेक्ट होने चाहिए, यानी कि physics, chemistry, zoology, botany, micro biology, biotechnology and biochemistry and degree और diploma in education recognised National Council और टीचर एजुकेशन। भौतिकी, रसायन विज्ञान या फिर प्राणी विज्ञान, वनस्पति विज्ञान, सूक्ष्म जीव विज्ञान, जैव प्रौद्योगिकी या फिर जैव रसायन में आपके पास मान्यता प्राप्त राष्ट्रीय शिक्षा परिषद के द्वारा डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए। इसके बाद बात करते हैं सामाजिक विज्ञान के लिए योग्यता क्या रखी गई है। तो देखिए यहाँ पर ग्रेजुएट और equivalent examination with at least two of the following subject as optional subject. आपके पास कम से कम दो सब्जेक्ट होने चाहिए। तो देखिए यहाँ पर कौन कौन से, history, geography, economics, political science, sociology, public administration and philosophy and degree और diploma in education recognised by National Council Teacher Education. दोस्तों आपके पास इन सभी में सब्जेक्ट में कम से कम दो सब्जेक्ट में डिग्री या डिप्लोमा होना चाहिए राष्ट्रीय शिक्षा परिषद के द्वारा। नेक्स्ट बात करते हैं दोस्तों हम इसमें जो एग्जाम पैटर्न है वो क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर Rpsc 2nd grade teacher भर्ती 2022 में अभ्यर्थियों का चयन लिखित परीक्षा और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के आधार पर किया जाएगा। Rpsc 2nd grade teacher भर्ती 2022 में साक्षात्कार का आयोजन नहीं किया जाएगा। इसमें आपका कोई भी इंटरव्यू नहीं होने वाला है। Rpsc 2nd grade teacher भर्ती 2022 के लिए अभ्यर्थियों के दो पेपर होंगे। इसमें पहला पेपर सामान्य ज्ञान और मनोविज्ञान का और दूसरा पेपर सब्जेक्ट का होता है। इसमें प्रथम पेपर सामान्य ज्ञान का 200 अंक का होगा दोस्तों और दूसरा पेपर सब्जेक्ट का 300 अंक का होगा। दोनों पेपर में ही नेगेटिव मार्किंग इसमें वन थर्ड रखी गई है। Rpsc 2nd grade teacher भर्ती 2022 का सिलेबस और एग्जाम पैटर्न हम यहाँ पर आपको दे रहे हैं। इस प्रकार Rpsc 2nd grade teacher भर्ती का पेपर कुल 500 नंबर का आपका होगा। इसी के आधार पर आपकी जो मेरिट लिस्ट है वो बनाई जाएगी। तो यहाँ पर देख लेते हैं आपका फर्स्ट पेपर के क्या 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 मार्क्स रहने वाले हैं और कितने कितने क्वेश्चन रहने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों इसमें मैक्सिमम 200 मार्क्स का ही आपका पेपर होगा और इसमें आपको दो घंटे का टाइम मिलने वाला है। इसके अलावा जितने कितने क्वेश्चन होंगे आपके इसमें 100 क्वेश्चन टोटल मल्टीपल चॉइस के इसमें आपको मिलेंगे और इसमें one third mark negative marking आपकी रहने वाली है।
नेक्स्ट बात करते हैं इसमें क्या क्या सब्जेक्ट रहेंगे दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर क्या क्या सब्जेक्ट रहने वाले हैं, geographical, historical, cultural and general knowledge of Rajasthan. कितने मार्क्स के रहेंगे इसमें? टोटल 80 मार्क्स का ये रहने वाले हैं। करंट अफेयर ऑफ राजस्थान ये कितने मार्क्स की रहेगी आपकी? टोटल 20 मार्क्स के इसमें क्वेश्चन आएंगे। इसके अलावा general knowledge of world and India, GK आपकी आएगी वर्ल्ड और इंडिया की, कितने मार्क्स की आएगी? टोटल 60 मार्क्स की रहने वाली है। इसके अलावा एजुकेशनल साइकोलॉजी आपकी कितने मार्क्स की आएगी? टोटल 40 मार्क्स की रहने वाली है। ऐसे करके आपका टोटल 200 मार्क्स का ये पेपर होने वाला है। नेक्स्ट बात करते हैं हम इसमें जो सेकंड पेपर है वो आपका कैसा रहने वाला है दोस्तों। तो देखिए यहाँ पर टोटल ये 300 मार्क्स का आपका पेपर होगा जो सेकंड पेपर होगा, और इसमें भी आपको इसमें आपको 2 घंटे 30 मिनट यानी कि आपको इसमें 2.5 घंटे टोटल मिलेंगे पेपर करने के लिए। इसके अलावा आपके इसमें कितने क्वेश्चन आएंगे दोस्तों? 150 क्वेश्चन इस टोटल आएंगे और एक क्वेश्चन कितने मार्क्स का होगा? 2 मार्क्स का आपका एक क्वेश्चन होगा। इसके अलावा बात करते हैं इसमें क्या क्या सब्जेक्ट रहने वाले हैं और कितने कितने मार्क्स के रहने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर knowledge of Praveshika and Varishtha Upadhyay standard about the relevant subject matter, ये टोटल कितने मार्क्स के होंगे दोस्तों? 180 मार्क्स के आपके रहने वाले हैं। इसके अलावा आपका knowledge of Shastri and standard about the relevant subject matter, ये टोटल कितने मार्क्स के होंगे आपके? 80 मार्क्स के। इसके अलावा teaching methods of relevant subject, ये टोटल कितने मार्क्स के होंगे दोस्तों आपके? टोटल 40 मार्क्स के रहने वाले हैं। और टोटल जो मार्क्स है आपका कितने मार्क्स का ये पेपर होने वाला है? 300 मार्क्स का आपका ये पेपर रहेगा। इसके अलावा हम बात करते हैं जो संस्कृत का पेपर है उसका पेपर पैटर्न क्या रहने वाला है। तो देखिए यहाँ पर the question will be carry maximum 300 marks, 300 marks का आपका क्वेश्चन पेपर होगा। इसके अलावा आपको इसमें 2.5 घंटे का टाइम मिलेगा और 150 आपके इसमें क्वेश्चन रहने वाले हैं। और कौन से रहेंगे? मल्टीपल चॉइस के आपके क्वेश्चन इसमें रहने वाले हैं। अब देख लेते हैं इसमें सब्जेक्ट और मार्क्स कितने क्या रहने वाले हैं। तो देखिए दोस्तों, knowledge of secondary and senior secondary standard about the relevant subject matter कितने मार्क्स के रहेंगे? टोटल 180 मार्क्स के रहेंगे। इसके अलावा knowledge of graduation standard about the relevant subject matter, ये कितने मार्क्स के आपके रहने वाले हैं? टोटल 80 मार्क्स के रहने वाले हैं। इसके अलावा teaching method of the relevant subject, ये कितने मार्क्स के रहेंगे आपके? 40 मार्क्स के। ऐसे करके आपके टोटल कितने मार्क्स का ये पेपर रहने वाला है? 300 मार्क्स का ये पेपर आपका होगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं Rpsc 2nd Grade के लिए। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर मैं स्टेप बाय स्टेप को बता देती हूँ। तो देखिए सबसे पहले Rpsc की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको जाना है। इसके अलावा इसके बाद Rpsc Sanskrit education department second grade teacher recruitment 2022 की अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। देन आपको अपनी एसएसओ आईडी को लॉगिन करना होगा और रिक्रूटमेंट पोर्टल में जाना होगा। रिक्रूटमेंट पोर्टल में वन टाइम रजिस्ट्रेशन कर अभ्यर्थी परीक्षा हेतु आवेदन कर सकते हैं। आवेदन फॉर्म में पूछी गई सभी जानकारी सही सही भरनी है और अपनी कैटेगरी के अनुसार आवेदन शुल्क का भुगतान करना होगा। इसके बाद आप आवेदन का प्रिंट आउट ले सकते हैं।
तो दोस्तों कैसा लगा आपको वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, पास में ही बेल आइकन है उसे प्रेस करें ताकि भर्तियों से रिलेटेड सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ओके दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद, जय भारत।